अलोगाई, विल्कम टू बैक माई यूटूब चैनल, कैसे आपसे आपसे ने वीडियो में आपसे कस्वाद करता हूं, चैनल के नहीं है तो प्ले चैनल प्रिस्क्राइब लिए, बस हम लोग मर्ग कणिका घाट पहुंचने वाले हैं दोस्तों, बस पर ये देर में आप प्रमाता परवती जी कै कơn का फूल यहांDet कंड मे गिर गया था, जिसे तोहने के काम भगवान संकर जी की द्वारा किया गया दोस्तों, जिस पर दोसु सिर्ण इस अस्थान का नाम मर्ग करण पर गय आर एक दूसरी मानिता के अनुसा भग्वान संकर जी के द्वारा माता सती जी के पार्थिव सरीर का अगनी संस्कार किया गया जिस कारव इसे महा समसान भी कहा जाता है दोस्तों आज भी यहां पर लगातार दास हंसकार होते रहते हैं जिसकी अगनी आज तक नहीं बुझी है इसी के नजदीक में कासी की आध्या सक्ट पीट विशार लक्षमी जी का मंदिर है दोस्तों एक मान्यता के अनुसार स्वयम यहां आने वाले मित्सरी के कानों में तारक मंत्र का उवदेश देती हैं एवं मोक्ष प्रदान करती हैं दोस्तों रंग भरी एकादसी के दूसरे दिन बाबा विशुनात जी का गवना होता है दोस्तों ऐसी मान्यता है कि इस दिन बाबा मसान होली खेलते हैं जो की कासी में मड कणिका एवं हरिश्चन घाट के अतरिक्त पूरे विश्व में कहीं ही खेली जाती दोस्तों इस घाट का निर्माड देवी अहल्याबाई होलकर ने करवाया था दोस्तों यह घाट सबसे प्रमुक घाटों में से एक है जितने के बनारस में घाट है दोस्तों यह घाट उत्तर प्रदेश राज के कासी जिले में इस्थित है दोस्तों इस घाट की सबसे प्रमुक विशेष्टा यह है यहाँ पर जाने वाले दांस संसकार से मोक्ष की प्राप्ति होती है दोस्तों दोस्तों इसी कारण यह हिंदो धर्म का एक धार्मिक मनिता प्राप्त दासंस का रस्ता दोस्तों इसके चलन में एक कताय कहा जाता बहुत पुराने समय से आज तक यहां की चिता की जौला अभी तक बुजी नहीं है चाहे कितनी भी परिसानिया हों फिर भी यहां का देख के बाद एक चिता जलती रहती है दोस्तों इसी कारण इसको महा समसान नाम से भी जाना जाता है दोस्तों एक चिता की अगनी समात होने तक दूसरी चिता में आगल लगा दी जाती है दोस्तों 24 गंटे ऐसे ही चलता रहता है दोस्तों वैसे तो लोग समसान घार जाना पसमें नहीं करते दोस्तों लेकिन यहां पर देश विदेश से लोग इस घाट का दर्शन करने के लिए आते हैं दोस्तों इस घाट पर आकर ऐसा ऐसा होता है कि जीवन का अंतिम सक्त यहीं है दोस्तों कासी में 84 घाटों में सबसे चर्चित घाट में से एक है मरकड का घाट जश्ट गंगा नभी के तिलारे पे बसागा है दोस्तों दोस्तों मरकड का घाट जाने के लिए आप बाई ट्रेन से भी जा सकते हैं दोस्तों बाई एयर भी जा सकते हैं वाराण सी कैन इस्टेशन मरकड का घाट की दुरी लगबग साड़े साथ किलोमीटर है दोस्तों वहां से आप टेक्सी की द्वारा जा सकते हैं और बनारस का जो एयरपोर्ट है दोस्तों बावतपुर एयरपोर्ट है वहाँ से भी आप टेक्सी के द्वारा वहाँ से जाय जा सकता है जो लगबग 26 किलो मीटर के आसपास के दोड़ी है दोस्तों किलो भी आसपास का लगफजर्स हमते हुआ। में एक आड़तेवयों किलोड़ी है एकार की लोगफए भी टोड़ीति जानी डे। एल किक शगिष्विष्थ .. certa dal। जो एक टेमाई थ screening per husband माली टेंने में निरिता है कर दो है और टूला है कर दो कर दो हम या था जो कर सुल है क्योंगा जाल थाना, क्योंब। कर दोपती है हुआ हाप झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, झाल. झाल, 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 झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, झाल. झाल, झाल. झाल, झाल.